सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दो तरह का शिवलिंग होता है, एक होता है विष्णु शिवलिंग और एक होता है शक्ति शिवलिंग। जो विष्णु शिवलिंग होता है वह जब स्थापित किया जाता है तो उसके नीचे डमरू की आकृति होती है। जैसे कि आप इस शिवलिंग में देख सकते हैं, नीचे जो डमरू की सी आकृति होती है, जो इस प्रकार से डमरू की आकृति होती है, फिर इसके ऊपर शिवलिंग स्थापित किया जाता है, वह होता है विष्णु शिवलिंग। और एक होता है शक्ति शिवलिंग। जैसे कि आप देख रहे हैं, शक्ति शिवलिंग जो होता है वह शिवलिंग बिना डमरू की आकृति के यानी सीधे ही जमीन पर स्थापित किया जाता है। अब इन दोनों शिवलिंग पर जल कैसे चढ़ाया जाता है? जो विष्णु शिवलिंग होता है उस पर जल हमेशा खड़े होकर ही चढ़ाया जाता है और जल चढ़ाते समय एक पैर आगे और एक पैर पीछे की साइड होता है। इस प्रकार से पैर होते हैं, दोनों पैर एक सीध में नहीं होते हैं। और जो शक्ति शिवलिंग होता है, शक्ति शिवलिंग पर जब भी जल चढ़ाया जाता है वह बैठकर ही चढ़ाया जाता है। तो विष्णु शिवलिंग पर खड़े होकर जल और शक्ति शिवलिंग पर बैठकर जल। अब हम आपको बताते हैं कि तीन तरह के बेलपत्र के पेड़ होते हैं। एक बेलपत्र का जो पेड़ होता है उसकी लंबाई होती है आपके घुटने के बराबर। तो ये जो बेलपत्र का पेड़ होता है, इस बेलपत्र से कभी भी बेलपत्र नहीं तोड़ा जाता और जो भी उपाय किए जाते हैं वह उपाय इस बेलपत्र के नीचे नहीं किए जाते हैं। दूसरा जो बेलपत्र का वृक्ष होता है वह होता है आपके कंधे के बराबर। इस बेलपत्र के वृक्ष में से भी कभी भी बेलपत्र नहीं तोड़ा जाता और ना ही इसके नीचे कोई उपाय किया जाता है। अब जो तीसरा बेलपत्र का वृक्ष है वह होता है सबसे बड़ा और सबसे घना वृक्ष, जो अधिकतर आपने देखा होगा, जिसकी छांव हमारे ऊपर पड़ती है। इसी में से हमेशा बेलपत्र तोड़ना चाहिए और जो भी आप उपाय करते हो वो इस बेलपत्र के नीचे ही करने चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि जब भी आप उपाय करने जाओगे तो उस बेलपत्र की छांव आपके ऊपर रहेगी और छांव आपके ऊपर रहने की वजह से उस उपाय का आपको पूर्ण फल प्राप्त होगा। अब तीन तरह से भगवान शंकर को जल चढ़ाया जाता है। सबसे पहले जो आप प्रतिदिन जल चढ़ाने जाते हैं, जो कि आप नॉर्मल जल चढ़ाने जाते हैं, प्रतिदिन जल चढ़ाने जाते हैं, वह एक तरह से जल होता है जिसमें आप प्रतिदिन जल चढ़ाने के लिए जाते हैं। दूसरा होता है लाल चंदन का जल। जब आपके पास में संपदा की कमी हो, लक्ष्मी नहीं आ रही हो, लक्ष्मी रूठ गई हो, तो कलश के अंदर थोड़ा सा लाल चंदन डालकर सबसे पहले उस कलश का जल बेलपत्री के वृक्ष के नीचे थोड़ा सा समर्पित कीजिए और उसके बाद उस और उसके बाद उसी कलश के जल को भगवान शंकर के ऊपर समर्पित कीजिए। 10 से 15 दिन आपको इस उपाय को करना है, माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बन जाएगी। और जो तीसरा जल होता है वह होता है इत्र का जल। यदि कोई घर में बहुत ज़्यादा ही बीमार है, लोगों ने उसको घेर लिया है, कोई बड़ी से बड़ी बीमारी हो गई है, तो जल में थोड़ा सा इत्र डालकर, जल में थोड़ा सा इत्र डालकर यदि वह स्वयं ये उपाय कर सकता है तो बहुत अच्छी बात है। और यदि नहीं कर सकता, पलंग पर पड़ा है, बिस्तर पर पड़ा है, तो उस कलश पे उस व्यक्ति का हाथ लगवा दीजिए और हाथ लगवाने के बाद में उस जल को भगवान शंकर के ऊपर समर्पित कर दीजिए, उस व्यक्ति का नाम लेकर जो कि पलंग पर पड़ा है या अत्यधिक बीमार है। 4 से 5 दिन आप लगातार इस उपाय को करेंगे, भगवान शंकर भगवान शंकर उस व्यक्ति की बीमारियां ठीक कर देगा। अब 3 तरह से भगवान शंकर के ऊपर जल समर्पित किया जाता है। तो सबसे पहला जो जल होता है, यदि आपकी कोई विशेष मनोकामना हो जो कि पूर्ण नहीं हो रही है, तो आपको जल इस प्रकार से भगवान शंकर के ऊपर समर्पित करना चाहिए। जब आप मंदिर में जाएं तो ये जो सीधे हाथ पर स्थान होता है, ये गणेश जी का स्थान होता है, ये कार्तिकेय जी का स्थान होता है। यहाँ बीच में मोटी सी लाइन होती है जो अशोक सुंदरी का स्थान है, और ये जो पूरा जिसके ऊपर शिवलिंग रखा हुआ है ये माता पार्वती का हस्त कमल है। तो जब आप सबसे पहले जल चढ़ाएं, गणेश जी के स्थान पर जल चढ़ाएं, फिर कार्तिकेय जी के स्थान पर जल चढ़ाएं, फिर अशोक सुंदरी के स्थान पर जल चढ़ाएं, उसके बाद माता पार्वती के हस्त कमल पर जल चढ़ाएं, उसके बाद में थोड़ा सा जल ये जो ऊपर जलाधारी होती है इसमें समर्पित करें। उसके बाद में आपको भगवान शंकर के ऊपर जल समर्पित करना है, यदि कोई विशेष मनोकामना हो तो। अब यदि किसी मंदिर में जलाधारी नहीं होती है तो उस समय आपको क्या करना चाहिए? किसी मंदिर में यदि जलाधारी ना हो तो ये दूसरे प्रकार से जल है। यदि मंदिर में जलाधारी ना हो तो जब आप जल समर्पित करें, वही सबसे पहले गणेश जी का स्थान, फिर कार्तिकेय जी का स्थान, फिर अशोक सुंदरी का स्थान, उसके बाद माता पार्वती का हस्त कमल, और उसके बाद जो नंदी जी बैठे होते हैं और जो उनका एक पैर ऊपर उठा हुआ होता है, उस पैर के पास में थोड़ा सा जल समर्पित कीजिए। उसके बाद में भगवान शंकर के ऊपर जल समर्पित कीजिए। और जब आप मंदिर से बाहर जा रहे हों तो मंदिर से जाते बाहर जाते समय 2 बूंद जल मंदिर के दोनों भागों पर, यानी कि सीधे हाथ पर और उल्टे हाथ पर, दोनों तरफ थोड़ा-थोड़ा जल समर्पित कीजिए। इस प्रकार से जल समर्पित करने पर भी भगवान आपकी मनोकामना बहुत जल्द ही पूर्ण कर देते हैं। अब होता है एक तीसरे प्रकार से जल। यदि इस प्रकार से आप जल समर्पित ना कर पाए तो भगवान शंकर को आप तीसरे प्रकार से जल समर्पित कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जो गणेश जी का स्थान है वहाँ पर जल समर्पित कीजिए। उसके बाद कार्तिकेय जी के स्थान पर जमल जल समर्पित कीजिए। उसके बाद में भग उसके बाद में माता पार्वती के हस्तकमल पर जल समर्पित कीजिए। और फिर जब आप भगवान शंकर के ऊपर जल समर्पित कर रहे हों तो भगवान शंकर की जो पांच बेटी है, जया, विषहरा, श्यामली बाली, दो तली और देव, इन पांचों बेटियों का नाम लेते हुए भगवान शंकर के ऊपर जल समर्पित कीजिए। नाम एक बार फिर से सुन लीजिए, जया, विषहरा, श्यामली वाली, दो तली और देव। ये भगवान शंकर की पांच बेटियां हैं जो कन्या या सर्प के रूप में रहती हैं। इनका नाम लेते हुए और जो आपकी मनोकामना है उस मनोकामना को बोलते हुए भगवान शंकर के ऊपर जल को समर्पित कर दीजिए। मनोकामना आपको केवल एक दिन ही बोलनी है और जो जल समर्पित करना है वह प्रतिदिन करना है। पांचों बेटियों का नाम लेना है, मनोकामना केवल एक दिन बोल दीजिए, उसके बाद भगवान भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूर्ण कर देंगे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्ते।